कि वेल्कम बैं के बीडिवोन मैं विजय आपका एक बार फिर से सौक्ट करता हूँ अपरेश चैनल में दोस्तों की वीडियो में लोग मैथ के क्वेस्टन को डिस्स करेंगी जो कि ग्रूप डी और एसाई रेवल के क्वेस्टन के अधर एक्जाम्स के लिए भी बहुत ही महा किस रूपया है और जिसका रेशियो 436 मतलब की चार भाग यहां 50 पैसे के हैं और तीन भाग एक रूपय के और 6 भाग की बात करेंगे तो दू रूपय की यहां पर प्रस्ण होता कि 50 पैसों की कुल संख्या वाले से कि कितने होगे तो यहां पर जो रेशियो दिया रहता आ यहाँ पर 6X कर देंगे जो रूपए में है उसको आपको शेर्डने नहीं है केवाले हाँ पचास पैसे के दो कौइंस होगे आपको पैसे को मैं इस तरह से करना जितने कौइंस बनेंगे हो जाएगा मतलब कि यहाँ पर 2X प्लस 3X प्लस 6X मिलाकर कि कितने रूपए में 221 आपको इस तरह से रखने हैं यहाँ पर हम 2X 3X और 6X को आट करेंगे तो 17X आ जाएगा 17X बराबर कर देंगे 211 कर देंगे 17X की जो वैलू निकल के आएगी वो 13 निकल के आएगी तो प्रस्न होता 50 पैसे की तो 50 पैसे का रेशियो यहाँ पर दिया गया था 4X तो अब यहाँ पर वैलू पूट करने है 4 multiply 13 कर देना है multiple कर देंगे तो 52 आपका राइटेंसर होगा according to alternative देखेंगे तो first alternative आपका correct होगा तो उमीद करता हो कुशन आपको समझ में आगया होगा यहाँ पर हम सेकंड नंबर के जब प्रस्न की बात करेंगे कि यह बैपारी ने एक फार्सी कालीन जो है 1235 रूपए में उसे खरीगता है और 15 रूपए में बेच देता है तो लाब प्रेश्ट गया तेरी तो simple question है पहले हैं पर हम लाब निकालेंगे लाब बराबर विक्रे 65 कर दे हैं लाब जो होगा multiply 100 कर देना है और अपान यहाँ पर हमें करना है स्टार्टिंग करें मतब क्रेमोल बारा 35 करेंगे जब अबराल कल्कुलेट करेंगे तो इसका जो एंसर निकल के आएगा 21.46 प्रस्ट होगा according to alternative देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर जो भी alternative है थर्ड कोस्टन की बात करेंगे most important कोस्टन है यहाँ पर दिया गे कि बिद्धू बल्फ जिसकी समता 60W दिया गया है और कहरा कि 240 बोल्ट स्रोस से उसे जोड़ा गया है तो प्रसना आगे होता है कि बल्फ दौरा कितनी बिद्धू धारा खपत होगी मतलब कि यहाँ पर बि दिखने हैं पी का मतलब 60W करके दिया गया है अगर बॉल्टेज की बात करेंगे वी बराबर 240 दिया गया जैसे कि आप जानते विद्धू धारा को आई से नोट करते आई पराबर आपका जो सूतर होता है पी अपान वी होता है क्लिए अब बैलू को आपको पूट करने है म मुझे जोर्चों तो यहां पर कट करेंगे तो यहां पर दिखन लो में से कानवाट करेंगे दिखन लो तू फाइप करके आएगा एंसर एकॉर्डिंट्ट तो यहां पर आपका सी एल्टनिटीव क्रेंट होगा तो उमीद्करता हो कुर्ष्ण फौर नम्बर प्रेसिन की बात करेंगे, तो यहां पर दिया है किया ती अट्रा प्रियमूल, बारा प्रियमूल के बराबर है, तो जब वर्क़ई बराबर हो गए, ऊज़त हो तो आप क्या करना है? आगे प्रेसित करिए, किया करें किक पर अब यहाँ पर क्रेमूल की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर 12 रूपया क्रे हो जाएगा अगर भी क्रे की बात करेंगे तो यहाँ पर 18 रूपया होगा मतलब कि यहाँ पर 12 में रूपया हम अपने खरीदा 18 में सेल कर दिया बेज दिया कोई चीज़ को तो यहाँ पर 6 र कि आपका आजाएगे कॉर्डिंग टू अल्टरनेटिव देखिंग दोस्तों तो यहां पर सी अल्टरनेटिव आपका करेक्ट होगा मतलब 50% आपका राइट एंसर है उमीद करता हो कॉस्टन आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा चलते एक लिए प्रसंट की तरह करने हैं बढ़ते क्रम में उसके बाद यहां पर नंबर कॉंट करना होगा कि सम के अंतरगत है कि विश्व के अंतरगत तो पहले इसे हम जब या संडिंग आडर में करेंगे तो यहां पर सबसे छोटा ही इन स्रिंखला में 12 है इस तरह से आपको लिखना होगा इस फीट में टाइम दिया तो फिटी टू टाइम लिख देंगे फिर कामा करके डॉट डॉट जो भी दिया गया मतलब इस तरह से पूरा सेट कर देने हैं आपको क्लिए सट करने के बाद ध्यान से देखेंगे यहां पर काउंट करेंगे कि एन की वेलू कितना दिया तो यहां पर वन 15 प्लस प्लस वन बहत कमान हापां टू होगा कलिया तो यहां पर यहां पर यहीं की वेलुसरे यहां राखेंगे तो सिस्टीवी का मतलब फशन पर्वांड मतलब चसर मतलब 8 heures ہو जाएगा 2 और ये rapp दूसरा सक्टर जह говорят नवा मतबब 8 और 9 एक अथ को आपको यहां पर ढूठने हैं तो काउंट करेंगे आठ वा 53 होगा नवा आपका यह हो जाएगा 53 तो इसको 53 और 53 को आड करने है 53 और 53 को आड करेंगे तो 106 हो आपको आड कर देंगे तो पान टू कर देंगे करेंगे 53 आपका राइट एंसर होगा तो उमीद कर तो कोशन आपको जी तरह समझ में आ गया होगा six नम्र पुरौसन कीँ अगर बात करेंगे तो यहां पर निया कि दो संख्यो ना करें कि शीव कर दिया तो प्रतेक भाइगा में दस की प्रिद्धी करदे जाये तो रशीडो फाइब गौत पर जिस्वह सेवन यूज रेशियो गयांत करिए तो मतला bes sigs था करने है ratio में दिया रहेगा तो आपको अपान करना है 5x करना मतलब छोटी संक्य 3x बड़ी संक्या 5x हो गई प्रतेक में 10 की ब्रिद्धी हो गई तो इस तरह से आपको 10-8 कर देने हैं 10-8 करने के बाद इस्तिती होती है 5 ratio 7 होता है 5 vaille, 7 साथ सबसे करने क्राफ मन्टी। कर देंगे दोस्तों तो 21 x हो जाएगा प्लस यहां पर 70 हो जाएगा बराबर करेंगे यह तरह से 5 का मैट्टीपर करेंगे धर तो 25 x हो जाएगा प्लस हूज है 50 हो जाएगा यहां पर जो है ऐकocar क्ल्कुलेशन करना है तो 21 यहां पर X हो जाएगा माइनस 25 X बराबर कर देंगे इस सेक्टर में 50 और माइनस से हो जाएगा 70 कहने के मतब यहां पर घटाएंगे तो माइनस 20 हो जाएगा और इस सेक्टर में माइनस 4 X हो जाएगा माइनस से माइनस कैंसल हो जाएगा 4 से cut कर देंगे तो X की जो value निकल के आएगी 5 आएगी तो प्रेशन होता है तो यहाँ पर छोटी संख्या पूछ रहा है तो अपने क्या मान रखा है 3 X मान रखा है तो 3 का यहाँ पर जो है 3 multiple X की value 5 रख देंगे तो जो 15 होगा आपका right answer होगा चोटी संख्या 15 होगी according to alternative आपका C correct होगा तो इस तरह से question simple है आप कर सकते हो तो उम्मीद करता हो question समझ में आगे होगा चलते एक लिए प्रेसिंगे यहाँ पर प्रेस्ट नंबर 7 की अगर बात करेंगे तो 6321 में से कहरा कि न्यून्तम संख्या क्या घटाई जाए कि पर आप तो संख्या 14 से पूरी तरह से भी भाजित हो जाए तो कहने का ताथ पर होता है कि यहाँ पर हम 14 से 14 से पहले यहाँ पर digit जो दिया गया है 6321 यहाँ पर भाग देंगे भाग देंगे दुस्तों टो दाइम जाएगा तो फोटाइम जाएगा त jugick spell का हो जाएका लेस कर देंगे दुस्तों तो यहांपर 7 होगा तू को नीचे करेंगे तो यहांव तर व माइप टाइम ले जाएगे तो सता हो जाएगा once again to remain होगा और उपर वहाँ पर one दिया तो one अपर नीचे करने है 14 से ले जाएंगे तो one time जाएगा remain में साथ होगा clear तो इस प्रस्न में इस तिर्फ इतना दिया था 14 से पूरी तरह से भी भाज होगा कहने के मतलब दोस्तों यहाँ पर जो 7 remainder बचा हुआ है अगर साथ को पूरी तरह से इसमें घटा दिया जाता तो 14 से पूरी तरह से कट जाएगा तो इसका जो राइट एंसर होगा सी alternative correct होगा तो जो remain होगा अगर मतलब कहने का तात्मर हो गया कि यहाँ पर 6321 में अगर साथ को घटा करके 14 से भाग दिया जाएगा तो पूरी तरह से वो कट जाएगा मतलब जो 6 से यहाँ पर 7 बच रहा है तब 0 बचेगा तो राइट एंसर आपका C alternative होगा तो उम्मीद करता हो question समझ में आगे होगा बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर 8 number person की तो दिया गया कि यह जो है एक जनसंक्या का मानक बिचलन 9.5 दिया गया है तो यहाँ पर प्रसराड गयाद करिए तो प्रसराड का जो सूतर होता है तो इसका जो सूतर होता है वो होता है जो है मानक बिचलन मतलब मानक बिचलन का whole square होता है clear तो यहाँ पर आपको 9.5 का whole square कर देने बस आपका एंसर हो जाएगा तो दो बार यहां पर multiple कर देंगे तो जो है आपका 90 उसके बाद 0.25 राइट एंसर होगा according to alternative देखेंगे दोस्तों तो यहां पर भी alternative आपका correct होगा तो इस वीडियो मैंने एट क्वेश्टन प्राक्टिस कर वाया वीडियो अच्छा लगे तो प्ली लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूली मिलते अगले वीडियो में थैंकी फो वाचिंग देखेंगे